हेलो दोस्तों, मैं हूं अनुजा। आज मैं साउथ India की एक बड़े wholesale market के बारे में बताने जा रही हूँ। ये Tirupur में है, वही तमिलनाडु में है। Tirupur India की निटवेयर कैपिटल के नाम पे माना जाते हैं। इधर कपड़ों की wholesale market बहुत फेमस है। मैं मेरी वीडियो थ्रू आपको ये बताना चाहती हूँ कि wholesale market tirupur में कहाँ है, उधर कैसे जाना है, कहाँ उतरना है, ये सब डिटेल्स आपको मैं बता दूँगी। चलो हम देखते हैं Tirupur में कहाँ है wholesale market. ये है Tirupur railway station. Tirupur railway station Coimbatore और ईरोड के बीच की एक स्टेशन है Tirupur रेलवे स्टेशन। इधर हर गाड़ी तो का स्टॉप इधर होता ही है। वैसे वैसे तो ये Tirupur में रेलवे स्टेशन की फर्स्ट प्लेटफॉर्म ताकि एंट्रेंस है ये वाला, और इधर दो प्लेटफॉर्म है। सेकंड प्लेटफॉर्म दूसरे साइड में है। उधर से आपको अगर आप उस साइड में उतरते हो तो आपको फ्लाईओवर थ्रू फर्स्ट प्लेटफॉर्म में आना है ताकि एंट्रेंस में आना है। ये देखो एंट्रेंस से हम बाहर जाने के रास्ता है ये। ये बाहर जाते जाते देखो इधर एक बड़ा सा ये है एंट्रेंस है। इधर से ही हमारा रेलवे स्टेशन शुरू हो जाता है। देखो हम मैं अभी Tirupur रेलवे स्टेशन के एंट्रेंस में आई है। अभी ये एंट्रेंस से मेरा वीडियो में मैंने कैप्चर किया हुआ पिक्चर है ये। इधर से हमेशा हमें राइट साइड की ओर ही जाना है, हमें लेफ्ट साइड की ओर जाना ही नहीं है हमें, क्योंकि उधर तो कोई शॉप वॉप है नहीं है। हमें राइट साइड की ओर तरफ से जाना है। मैं अभी राइट तरफ से ही जा रही हूँ। मैं थोड़ा आगे जाके मैंने राइट राइट मोड़ लेती हूँ। मैं राइट हमेशा राइट ही देखना है आप आपको। अभी ये राइट साइड में आप देखेंगे तो बहुत सारे छोटे छोटे रोड रोड्स अंदर अंदर की तरफ से हमें बहुत सारे छोटे रो, छोटे रोड्स मिल जाता है। वो भी थोड़ा थोड़ा गली गली टाइप का ही रोड्स है अंदर अंदर के लिए। अब जो भी रोड में अगर Tirupur रेलवे स्टेशन उतर के राइट साइड में आके हम आप कोई कोई भी एक रोड के रोड में आपको अंदर जाना है। अंदर जाने से आपको तो ऐसे ही गली गली टाइप की आपको मिल जाता है। यही है इधर की wholesale market जाने का रास्ता। इधर से ही हम आपको बाहर भी मिल जाता है और wholesale बाहर जितनी भी कपड़ा है वो सारा रिटेल मार्केट का है। जो भी ये अंदर जाएगा आपको इधर से भी आपको दाएं बाएं हर जगह में आपको छोटे छोटे गली टाइप रोड मिल जाता है। हर रोड में आपको ऐसे ही बहुत सारे wholesale market आपको मिल जाता है। इधर ही आना है आपको, और किसी को भी कुछ भी पूछने का, और रिक्शे वाले को भी या टैक्सी वाले को भी किसी को कुछ पूछने का ज़रूरत ही नहीं है। अगर वो उन लोगों को पूछ लिया तो वो लोग बोलेगा कि आप रिक्शा ले लो, फिर है ना ये लोग है ना आपको घुमा फिरा के इधर ही लेके आएंगे। कोई दिक्कत नहीं, आप ऐसे कभी भी मत करो। आप बिल्कुल भी अभी रेलवे स्टेशन के आपको पाँच मिनट भी नहीं लगेगा आपको ये wholesale market में आने के लिए। सिर्फ राइट पकड़ना है, वही है। अगर राइट पकड़ के अंदर की गलियों में नहीं तो अंदर की रोडों में आप घुस जाओ तो हमेशा इधर देखो आप।
जितनी भी इधर की दुकानें हैं ये सारे wholesale market ही है। और इधर कोई कोई दुकान में आपको wholesale market, wholesale और रिटेल भी कपड़े मिल जाता है। उधर वैसे भी अगर tirupur में आपको पता होगा कि इधर बहुत सारे कंपनी है, इधर काम का भी बहुत है, अगर जॉब अपॉर्चुनिटीज़ बहुत है आपके लिए। मैं उसके बारे में एक वीडियो आपको डालूंगी मेरी इसी में। और मैं देखो अभी अंदर जा रही हूँ मैं, इसलिए कि एक रिटेल मार्केट के बारे में, अगर हम थोड़ा दिन के लिए tirupur आई हूँ, कोई काम के लिए आई हूँ, तो हमें कपड़ा wholesale market में बल्क कपड़ा लेना है, एक या दो पीस नहीं मिलेगा, इसलिए हम मैं अभी आप लोगों को एक रिटेल शॉप में लेके जा रही हूँ। ये सारा wholesale market ही है, फिर इसके अंदर एक रिटेल मार्केट है, वो है बनियन बाज़ार। बनियन बाज़ार में ऐसे एक मार्केट है कि ये रिटेल मार्केट है, फिर भी इधर की तो कपड़ा बहुत सस्ता मिलता है। देखो यही है बनियन बाज़ार। ये बनियन बाज़ार मतलब इसके अंदर आ, मुझे लग रहा है कि पचास दुकानें हैं ये बनियन बाज़ार के अंदर। हम अभी बनियन बाज़ार के अंदर जाने से देखो हर तरफ आगे पीछे हर तरफ आपको कपड़ा ही कपड़ा ही मिलता है। कपड़ा मतलब साड़ी वगैरह तो नहीं मिलेगा, बाकी लोअर हुई, टी शर्ट हुई, पैंट, लोअर, टी शर्ट बच्चों के लिए, लड़कियों के लिए सूट वगैरह सब कुछ इधर आपको मिल जाता है। वो भी बहुत रीज़नेबल, वो भी wholesale market की वही रेट में इधर आपको मिल जाता है। फिर आपको एक और भी है इधर, तो आप बहुत अच्छे तरीके से आपको इधर बार्गेनिंग भी कर सकता है। वो लोग सौ बोलेगा तो आपको पचास में ले सकता है आप लोग, ऐसे बार्गेन भी करके इधर से आप कपड़ा खरीद सकता है। वैसे भी अभी ये ये रिटेल मार्केट है कहने के लिए, फिर भी इधर रेट तो wholesale का ही है। वैसे देखो ये हम tirupur में का हम wholesale market नहीं, वैसे तो हम घूमने आए आइए तो हमें कपड़ा तो इधर ये बनियन बाज़ार ज़रूर आप लोग थोड़ा एक बार तो घूम के ही जाइए, ताकि ना हर जगह हर चीज़ हमें इधर मिल जाता है, ताकि बच्चों के लिए भी, हमें भी, लोअर भी, सब कुछ चीज़ें इधर मिल जाता है। इधर शॉप एक दूसरे के ना हमें पता भी नहीं चलता है इधर शॉप कैसे ये लोग अरेंज किया है, क्योंकि ना इसके बीच में कोई वॉल भी नहीं होता है। एक हम ऐसे नंबर दे के हम पता चलता है कि ये आ, दूसरा शॉप है, ऐसे है इधर, क्योंकि ना एक दो एक और दूसरे शॉप के बीच में कोई वॉल नहीं है, कुछ भी नहीं है। देखो अभी ये नंबर की बेसिस से हमें पता चल रहा है कि ये दूसरा शॉप है, अभी फिफ्टीन इधर हो गया तो फोर्टीन इधर है, ऐसे है इधर, ठीक है। अभी इधर तो वैसे भी आप लोग ज़रूर इधर थोड़ा घूम के ही जाना है हमारी बनियन बाज़ार में। अभी हम इधर से हम बनियन बाज़ार की बाहर भी निकालो तो भी हमें ऐसे ही बहुत सारे रिटेल शॉप हमें मिल जाता है। फिर बनियन बाज़ार में ऐसे है कि हर चीज़ें हमें एक छत के नीचे मिल जाता है। एक पच्चीस पचास पचास से ज़्यादा शॉप्स हमें एक ही छत के नीचे मिल रहे तो फिर तो अच्छा ही होता है ना। इधर आके वैसे भी रेट भी तो रीज़नेबल होता है, इसलिए मैं बोल रही हूँ कि ये बनियन बाज़ार भी बहुत अच्छा है। ये बनियन बाज़ार की बाहर आ गई हूँ मैं। अभी भी देखो इधर भी आगे पीछे हर जगह में राइट लेफ्ट सब जगह में हमें रोड ही मिल रहा था मिलता है। देखो ये रोड के दोनों साइड में भी आपको wholesale market ही नज़र आता है, कोई रिटेल मार्केट नहीं है। कोई कोई wholesale market में wholesale प्लस रिटेल है, आ, कोई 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 तो wholesale market ही है। इधर ज़्यादा तरफ बनियन होता है, हर तरफ की आ, कपड़े इधर मिल जाता है आप लोगों को। यही है wholesale market. अभी wholesale market में आने के लिए ज़्यादा दिक्कत तो नहीं है ना आप लोगों को। अभी थोड़ा बहुत तो जो भी ये देख रहे हो तो आप लोगों को पता चला होगा कि wholesale market कितना आसान है Tirupur wholesale market में आने के लिए। वैसे भी Tirupur कपड़ों के लिए और इंडस्ट्रियों के लिए तो बहुत फेमस होता है आ, साउथ India की। इधर तो कप, आ, काम भी बहुत सारे नॉर्थ इंडियन, सबसे ज़्यादा नॉर्थ इंडियंस ही काम करता है इधर। ये कपड़े भी, ये दुकानें भी ज़्यादा तरफ गुजरात की लोगों की है ज़्यादा तरफ इधर की wholesale market है भी। इसलिए ये तमिलनाडु में है, फिर भी एक नॉर्थ इंडियन स्टाइल में ही है इधर। अभी देखो इसी इसी wholesale market के यही रास्ता तो हमेशा बहुत भीड़ रहता है। फिर अभी ये कोरोना के चक्कर में है, अभी थोड़ा बहुत इधर इतना तो ये नहीं है, भीड़ चाड़ नहीं है, नहीं तो हमें ये रास्ता से जाना के लिए भी बहुत मुश्किल हो जाता है हमें। अभी कोरोना की ये प्रॉब्लम थोड़ा बहुत Tirupur इंडस्ट्रियल है, हमारी इंडस्ट्री में भी थोड़ा बहुत इफेक्ट हो गया है लग रही है। देखो फिर भी पूरा wholesale market वगैरह पूरा खुला है। wholesale market तो ऐसे कि हम आके उसके लिए ऑर्डर करके जाओ, वो लोग हमें हमारी एड्रेस में पहुंचा देता है। इसलिए हमें ऐसे कोई दिक्कत नहीं है कि कपड़े लेके जाना है, ऐसे कोई दिक्कत होता ही नहीं है wholesale में। तो वो लोग ही खुद वो लोग ही उसके लिए सब कुछ हमें हमारे कपड़े हमारी जिस एड्रेस में है वो लोग उधर ही पहुंचा देता है, वही है। फिर देखो अभी wholesale market है, हर चीज़ बच्चों के लिए भी बड़ों के लिए भी हर तरफ की चीज़ हमें इधर मिल जाता है। अगर आप लोग कोई भी ऐसे बिजनेस करना चाहते हो तो ज़रूर Tirupur में, अगर साउथ India में Tirupur में आ जाओ। इधर की बनियन बाज़ार और इधर की बनियन की मतलब क्लॉथ के लिए बहुत फेमस है इधर, और wholesale के लिए भी, कपड़ों के लिए भी इधर बहुत फेमस है। वैसे भी हर जगह चीज़ का, और टेलरिंग के लिए भी और टेलरिंग की मटेरियल्स के लिए भी बहुत फेमस होता है Tirupur. इसलिए आप लोग इधर आके अगर बिजनेस वगैरह छोटा छोटा बिजनेस वगैरह करना चाहते हैं तो इधर आके आप लोग को बिजनेस करा सकता है, आप लोग कर सकता है आप लोग इधर। अभी देखो मैं यही रास्ते से मैं बाहर आ गई हूँ, एक एक और गली का एक और रोड से मैं बाहर आई हूँ। बाहर आके आपको मैं इसी रोड से मैं इसलिए आई हूँ कि आप लोगों को दिखाने के लिए कि कितनी नज़दीक में है हम रेलवे स्टेशन में उतर के कितनी नज़दीक में है हमारी wholesale market. हम कोई रिक्शा कुछ भी नहीं पकड़ा। ये देखो यही है रेलवे स्टेशन का फर्स्ट प्लेटफॉर्म का एंट्रेंस। हम इधर से ही शुरू किया था, हम इधर से ही शुरू करके जो फर्स्ट गली अंदर जा रही हो हम आप अब अगर मैं पहली फर्स्ट टाइम मैं जाने के टाइम में थोड़ा और आगे जाके ही राइट मोड़ा था। अभी उधर आपको उतनी आगे जाने की ज़रूरत है नहीं है। देखो यदि पास में जितनी है हमारी वो पास में जो पहला रोड दिख रही हो आपको अंदर की साइड को, उधर ही आप जा सकते हो। अभी ना थोड़ा तो घूम लिया तो बहुत थक गई है मैं मैं थोड़ा वैसे भी इधर तो अभी के मौसम में थोड़ा गर्मी भी है, इसलिए मैं थोड़ा एक नींबू के पानी पी के हम और भी हमें Tirupur की और भी जगह हमें घूमना ही है। सिर्फ wholesale market नहीं है Tirupur में, घूमने के लिए भी बहुत जगह है Tirupur में। अगर एक दिन के लिए हम आ रहे तो आ, हमारी अभी वैसे भी ये wholesale में बिजनेस वगैरह के लिए आ रहे तो हम इधर होटल वोटल लेने का कोई ज़रूरत नहीं है। एक ही दिन में हम आके हम जा सकता है, हमारी पूरा परचेस करके हम जा सकता है। देखो हम अभी और भी वही रोड में हम सीधा जा रहे हैं, हम अंदर को नहीं मोड़ रही है, वही रोड हम सीधा जा रही हूँ। अगर सीधा जाने से यही है वो Tirupur सिटी। Tirupur सिटी मतलब हार्ट ऑफ Tirupur है। इधर तो हर जगह के हर तरीके के होटल्स, वैसे भी ज्वेलरी शॉप, होटल बड़े बड़े हर चीज़ है हमें इधर ही मिल जाता है। ये रोड जाएगा तो Tirupur का मेन बस स्टैंड में, मतलब ओल्ड बस स्टैंड में। Tirupur में दो बस स्टैंड होता है, एक है बस स्टैंड मतलब बस अड्डा, वो तो एक है पुराना बस अड्डा और एक है नया। इसे ये जा रही है पुराना बस अड्डा में। ये ये रोड तो हमेशा बहुत भीड़ होता है। ये रोड का नाम है श्री कुमरन रोड। इस श्री कुमरन रोड में हम जाएगा तो हमें एक दोनों साइड में बहुत सारे होटल्स भी, वैसे भी अगर आप लोग इधर कोई बिजनेस के लिए आ गया तो रुकने के लिए कोई होटल वोटल चाहिए तो हमें इधर ही हमें मिल जाता है। होटल्स वगैरह सब कुछ इधर ही हमें मिल जाता है। और कपड़े भी हमें आ, क्या है साड़ीज़ वगैरह लेना है तो भी हमें रिटेल में लेना है तो इधर ही बहुत सारे शॉप्स मिल जाता है, ताकि इतनी रेट भी नहीं है, वैसे नॉर्मल रेट में है। फिर भी ये रोड तो बहुत भीड़ होता है, हर टाइम इधर तो बहुत भीड़ होता है। फिर एक बात और मैं कह रही हूँ, अगर एक दिन के लिए हम आ गया है, हमें तो कोई होटल में रूम वगैरह बुक नहीं करना है, हमें थोड़ा एक दिन के लिए थोड़ा आके थोड़ा सुबह आ गया, हम wholesale market में गया, उधर से सब कुछ हमने ऑर्डर कर दिया, फिर हमें जाना है, जाना तो ट्रेन वगैरह थोड़ा लेट में है तो हम क्या करेंगे, थोड़ा बहुत होता है आराम करने चाहिए ना हम, इसलिए आराम करने के लिए हमारी Tirupur में जगह है। आप कोई टेंशन मत करो, क्योंकि ना हमें इधर होटल वोटल लेने का कोई ज़रूरी नहीं है। यही श्री कुमरन रोड में आप थोड़ा आगे जाओ, आगे जाने से हम इधर एक राइट मोड़ लेना है, मतलब ज़्यादा दूर नहीं है, हम देख देख के जा सकता है। अभी ये राइट मोड़ लेने से हमें इधर मिल जाता है एक पार्क। पार्क मतलब चिल्ड्रंस पार्क है, ताकि उधर है ना हम लोग आराम कर सकता है। उधर मुझे लग रहा है दो रुपये का टिकट लेंगे और इसके अंदर भी हम खाना वगैरह हम लेके आके इसके अंदर खा सकता है। और वैसे भी इसके अंदर कैंटीन भी होता है, हम उधर से भी कुछ नॉर्मल चीज़ें लेके खा सकते हैं। यही है पवेलियन पार्क, जो लेफ्ट में आप लोग देख रहे हो ना, यही है। इधर गाड़ी रोक नहीं सकता, इसलिए मैंने ऐसे दिखा रही हूँ आप लोग। यही है पवेलियन पार्क Tirupur का। आप इधर आके थोड़ा आराम आराम करके शाम को जाना है तो जा सकता है, नहीं तो इधर आराम कर सकता है। खूब इधर बेंचेस वगैरह सब कुछ है आप लोगों के लिए। देखो फिर हम अभी ऐसे ही हम रोटेट करके देखो वही जगह पे आ गया हमारा wholesale market का जो जगह हम आ गया है। ये पवेलियन पार्क तो मैं तो घुमा के देखा है आप लोगों को, इतना है नहीं है। हमारे बिजन बाजार हमने देखा है, उधर से ही मतलब हमारे रेलवे स्टेशन की पाँच मिनट की दूरी में ये पवेलियन पार्क भी आपको मिलेगा, ताकि थोड़ा बहुत आराम आराम करके हम जा सकता है। कोई होटल वगैरह लेने का कोई ज़रूरी नहीं है हमें रूम्स वगैरह बुक करने के लिए। देखो यही है, अभी एक एक थोड़ा बहुत आपको एक ये अंदाज़ा लग गया होगा। अभी हम दूसरी तरफ में जा रही हूँ। ये देखो यही है हमारा रेलवे स्टेशन का रेलवे गेट का सेकंड प्लेटफॉर्म। सेकंड प्लेटफॉर्म मतलब घूम के आना है। ये सेकंड प्लेटफॉर्म से हम फर्स्ट प्लेटफॉर्म में ऊपर की सीढ़ी थ्रू ही आना है, नहीं तो हमें इधर से ऑटो लेना पड़ेगा। ये देखो इधर से मैं सीधा जा रही हूँ, इसी रोड का नाम है कोयम्बतूर अविनाशी Tirupur रोड, मतलब कोयम्बतूर से नहीं तो अविनाशी से Tirupur आने की मेन रोड है ये। ये अगर आप कोयम्बतूर से अगर गाड़ी से आ रहे हो तो हम यही रूट से आती हूँ। यही रूट में आपको ये मिलेगा कि ये बड़ा बड़ा ब्रांडेड ब्रांडेड शर्ट्स वगैरह, ऐसे उसी कंपनी का शर्ट्स वगैरह सब कुछ। ये देखो ये स्लीक का है, ऐसे ब्रांडेड ब्रांडेड कंपनियाँ आपको इधर मिलेगा। ये ऑटो का मिलेगा इधर, वैसे भी प्यूमा का मिलेगा, वैसे वैन हुसैन का मिलेगा, एलन सोली का मिलेगा। ये हर चीज़ यही कोयम्बतूर Tirupur रूट में ही आपको मिलेगा, ताकि अविनाशी Tirupur रूट बोलता है इसको। अभी यही रूट में आपको मिलेगा। आप लोगों को थोड़ा बहुत, मतलब बहुत सारा नहीं है तो थोड़ा बहुत अभी Tirupur की एक wholesale market की कैसे आना है जाना है उसी के बारे में थोड़ा बहुत को आपको अभी समझ गया लग रही है मुझे। मैं एक साउथ इंडियन हूँ इसलिए मेरी hindi में थोड़ी गड़बड़ है, फिर भी ना आप लोगों को जितनी मैं समझना चाह रही हूँ वो लोग वो आप समझ गई मुझे लग रही है। वैसे देखो अभी हम इतनी है, अभी हम लौट के जाएंगे। अभी थोड़ा बहुत तो आप, आप सब समझ गए ना कैसे Tirupur आके एक बिजनेस के लिए आना है। ओके, अभी आपको ये पसंद आ गया तो मेरा चैनल ज़रूर सब्सक्राइब करो, लाइक शेयर करो और शेयर करना है। Thank you for watching my channel.